हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? I think you are doing good. तो ये हमारा linear equation of second order with variable coefficient के टॉपिक पर उस सीरीज़ का ये तीसरा लेक्चर है। इससे पहले हम दो लेक्चर्स कर चुके हैं। पहला मेथड था कि उसमें हमें one part of C F निकालना होता था, one plus P plus Q करके हम वो निकाल लेते थे और हमने उसको बोला था रिडक्शन टू ऑफ रिडक्शन, मतलब हम जो second order की जो डिफरेंशियल इक्वेशन थी उसको फर्स्ट ऑर्डर में रिड्यूस करके सोल्व कर लेते थे। सेकंड मेथड है जो आपने देख भी लिया होगा, आ, हम उसमें जो हमारी जो second order की जो डिफरेंशियल इक्वेशन थी उसको नॉर्मल फॉर्म में रिड्यूस करते थे by changing the dependent variable. वहाँ से हमने यू भी निकाला था कि कैसे निकाला जाता है, <clears throat> because वहाँ पे हम फर्स्ट ऑर्डर के जो डेरिवेटिव को रिमूव करते हैं तो इसलिए हम उसको नॉर्मल फॉर्म बोल देते हैं। अब हमारा ये तीसरा मेथड है by changing the independent variable. इससे पहला था by changing the dependent variable, but this method is all about by changing the independent variable. So in this lecture we will learn about how can we solve a linear equation of second order with variable coefficient by changing the independent variable. <clears throat> Before going further I want to say something कि जो लेक्चर देखिए, कई बार क्या होता है कि मैं जो हूँ अपने सारे lecture without any app record करता हूँ, विदाउट एनी एडिटिंग मैं सीधा सीधा रिकॉर्ड करता हूँ और आपको सेंड हो जाता है। तो उसमें बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है एरर होने की। तो कभी-कभी क्या होता है कि ये ह्यूमन नेचर की एरर है, जो भी आप समझ सकते हैं कि हम बोलना कुछ और चाहते हैं पर बोल कुछ और जाते हैं। तो थोड़ा कुछ ऐसा ही हुआ सेकंड लेक्चर में, जब हम एक हमने प्रॉब्लम को स्टार्ट किया सॉल्व करना, तो मुझे वहाँ पे स्टैंडर्ड फॉर्म बोलना था, but by mistake I said normal form, वो टंग स्लिप हो गया। तो कोई बड़ी बात नहीं है, आप उसको थोड़ा एडजस्ट कर लेना। वहाँ मैं नॉर्मल फॉर्म ना बोल के वो मैं स्टैंडर्ड फॉर्म बोलना चाह रहा था। Thank you. अब हम स्टार्ट करते हैं अपना third method, solution of solving the linear equation of second order by changing the independent variable. थोड़ा सा ट्रिकी है, समझेंगे तो आ जाएगा। वर्किंग रूल मैं इसका भी दूंगा, साथ में एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी दूंगा, और दोनों का पीडीएफ मैं अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दूंगा, आप डाउनलोड करके देख सकते हो। इससे पहले वाली वीडियो में भी ऐसा ही किया था, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया था। So let's start. देखिए, हम जो सोल्व कर रहे हैं वो जो इस तरह की डिफरेंशियल इक्वेशन है second order की, d two y over d x square plus p d y over d x plus q y equal to R. देखिए इसमें आपको ये तो you know very well कि y जो हमारा होता है डिपेंडेंट वेरिएबल और x हमारा क्या होता है independent variable. तो इस मेथड में हम x को चेंज करेंगे किसी दूसरे वेरिएबल में, ठीक है बेटा। X को हम क्या करेंगे, चेंज करेंगे। सो, मैं क्या बोल रहा हूं <clears throat> कि let the independent variable क्या है वो x, या बोलते let the independent variable be changed from x to z. ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूं कि इस independent variable को हम x से z में चेंज करेंगे। <clears throat> देखिए इसका पॉइंट ये है कि हमें इस independent variable x को z में कुछ इस तरीके से चेंज करना है कि उस चेंज करने के बाद जो हमारी डिफरेंशियल इक्वेशन आए वो <clears throat> या तो linear differential equation with constant coefficient बन जाए या आइलर इक्वेशन बन जाए। कुल मिला के मतलब <clears throat> वो सोलेबल होनी चाहिए। तो z को चूज करते हुए हमें थोड़ा अवेयर रहना है। तो इस मेथड की खासियत यही है कि हम z को किस तरीके से चूज करें। <clears throat> ठीक है बेटा, तो हम बोल रहे हैं कि सपोज कि z जो हमने एफ एक्स ले लिया, अब कोई हम कोई भी फंक्शन ऑफ x है, फंक्शन ऑफ independent variable है, हमने उसको क्या ले लिया, z ले लिया। <clears throat> अब आप क्या करेंगे, यहाँ से d two y over d z x square की वैल्यू निकालेंगे z में, तो वो चेंज होके आ जाएगी। तो जब हम इसको पुट करेंगे और इनका डेरिवेटिव निकालेंगे तो हमारी इक्वेशन निकल के आएगी ये P one d y over d z plus Q one y equal to R one. देखो आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये इक्वेशन हमेशा याद रखनी है। आपको साथ के साथ ये भी याद रखना है कि वेयर हमारा जो वहां पे पी वन होगा वो होगा d two z over d x square plus P into d z over d x upon d z over d x का होल स्क्वायर। आपका क्यू क्या होगा, इसको आप जरा ध्यान से देखेंगे, d z over d x का होल स्क्वायर, और हमारा जो आर वन होगा यहाँ पे वो होगा r upon d z over d x square. ठीक है, अब करना क्या है कि हमें P one Q one R one की वैल्यूज निकालनी है। अब देखिए ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन आपके सामने है ये कब कब सोलेबल हो सकती है। देखिए आ, एक केस तो ये हो सकता है कि हमारा पी वन क्या हो, जीरो हो जाए। अगर हमारा पी वन जीरो होता है तो ये टर्म यहाँ से गायब हो जाएगी। ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, if P one equal to zero then तो हमारी जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो क्या हो जाएगी, Q one y equal to R one. अब देखिए इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन जो हमारे इस क्यू वन पे आके टिक गया। अगर हमारा क्यू वन क्या होता है, कांस्टेंट हो जाता है, क्यू वन क्या होता है, कांस्टेंट हो जाता है, तो ये क्या बन जाएगी, linear equation with constant coefficient, जिसका हम सी एफ भी निकाल सकते हैं, जिसका हम पी आई भी निकाल सकते हैं। वो सॉल्यूशन आएगा जेड में। अब जेड का जो भी आपने यहाँ पे माना है उसको आप वापस एक्स में पुट कर देंगे तो आपकी इक्वेशन सोल्व हो जाएगी। ठीक है, तो बेसिकली हम डिपेंड किस पे कर रहे हैं, क्यू वन पे। तो हम चाहते हैं कि हमारा क्यू वन, हमारा ये जो क्यू वन है ये कांस्टेंट आए। हमारा क्यू वन क्या है, कांस्टेंट आए। बट आप एक चीज देखिए, आपका क्यू वन है क्या, Q upon d z over d x square, और आपका क्यू क्या है, क्यू वो क्यू है जो आपको गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन होगी। ठीक है, अब आप थोड़ा सोचिए ये कांस्टेंट कब आ सकता है। <clears throat> हमने जब शुरू किया था हमने तब भी बताया था कि ये पी क्यू आर क्या होते हैं, फंक्शन ऑफ एक्स होते हैं। अब ये हो सकता है कि ये Q plus two x into y हो, हो सकता है कि ये क्यू माइनस के थ्री एक्स हो। तो क्यू के साइन की पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है। ठीक है, तो मैं क्या लिख रहा हूं यहाँ पे कि क्यू प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, इंटू के एफ एक्स। के क्या है कि कोई भी constant, it may be two three four anything else. अब आप देखिए, अब ये क्यू वन कॉन्स्टेंट कब आएगा, ये तभी आ सकता है जब ये कैंसिल आउट हो जाए। समझ रहे हो आप? तो मुझे d z over d x मैं किस तरीके से चूज करूं कि ये हमारा क्या हो जाए, कैंसिल आउट हो जाए। ठीक है, तो मतलब कहने का यही हुआ कि अगर d z over d x का स्क्वायर हमारा के एफ एक्स हो जाता है, क्या हो जाता है, के एफ एक्स हो जाता है। जब आप यहाँ पे के एफ एक्स रखेंगे तो ये कैंसिल आउट आएगा, आपको मिलेगा प्लस वन या माइनस वन, जो कि क्या है, कॉन्स्टेंट है, और यही तो हम चाहते हैं। तो d z over d x के स्क्वायर की जो चॉइस बनी वो क्या बनी, ये। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब तो ये हो गया कि जो d z over d x है वो क्या होना चाहिए, के एफ एक्स। देखिए मैंने यहाँ पे माइनस क्यों नहीं लिया, माइनस यहाँ पे इसलिए नहीं लिया क्योंकि जब मैं इसका स्क्वायर रूट करूंगा तो ये कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी बन जाएगी, which is we are not interested. हम केवल, केवल और केवल रियल वैल्यूज के लिए जा रहे हैं। तो जब भी आप d z over d x के स्क्वायर को चूज करोगे तो वो एक पॉजिटिव क्वांटिटी होनी चाहिए। वो मैं बताऊंगा कि वो होगा क्या। तो d z over d x के आगे आपका रूट के एफ एक्स। अब जो यहां से आप इसका इंटीग्रेशन करेंगे वहां से क्या मिलेगा आपको, जेड मिलेगा। ये वो जेड है, ठीक है बच्चों, ये वो जेड है जिसको हम यहाँ पे चूज करेंगे और जिससे ये डिफरेंशियल इक्वेशन बन के आएगी।
ठीक है बेटा। <clears throat> अब देखिए हमने अभी क्या बताया था कि अगर पी वन जीरो हो जाए तो इस, इस इक्वेशन का जो solution है, तो अगर समहाउ जो हमारा पी वन अगर जीरो नहीं होता है तो ये चीजें हमारे लिए यूजफुल नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले आप D Z over D X करके जेड निकाल लेंगे, फिर आप पी वन निकालेंगे। पी वन को आपको अल्टीमेटली जीरो करना है और आपको सारी प्रॉब्लम्स इसी तरह की दी हुई हैं कि आपका पी वन जीरो हो जाएगा। ठीक है, और क्यू वन आपका या तो प्लस वन आएगा या माइनस वन आएगा, इसके अलावा कुछ नहीं आने वाला है। अब आप देखिए मैंने यहाँ पे क्यू को क्या एज्यूम किया था, मैंने क्यू को क्या एज्यूम किया था कि क्यू जो है हमारा क्या है, प्लस माइनस के एफ एक्स। तो आपको कुछ नहीं करना है, जो आपकी गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन होगी उसमें आपको क्यू दिया होगा। तो जब भी आप D Z over D X के स्क्वायर को चूज करेंगे तो वो क्यू ही होगा। क्या होगा, क्यू होगा, बट विदाउट साइन। आप अगर नेगेटिव साइन आ रहा है यहाँ पे, सपोज करो यहाँ पे ये माइनस होता, माइनस क्यू वाई, तो मैं माइनस नहीं लूंगा, मैं माइनस नहीं लूंगा। वो मैंने कारण बताया क्योंकि अगर मैंने यहाँ पे नेगेटिव ले लिया तो ये कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी हो जाएगी। <clears throat> तो ये हमारा मेथड है। चलो अब हम इसका वर्किंग रूल देख लेते हैं, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा ज़्यादा, और फिर इसका एक प्रॉब्लम भी देखेंगे। देखिए बच्चों, वर्किंग रूल क्या है, देखिए जो हम करते आ रहे हैं कि पहले हमने इस इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म में रखना है, जो भी गिवन इक्वेशन होगी। देखिए सपोज जो हमारा क्यू है वो इस फॉर्म में है, हम मान के चल रहे हैं कि ये इस फॉर्म में है। ठीक है, सो हम एक रिलेशन अज्यूम करेंगे independent variable z और एक्स के बीच में, जो इस तरीके से, मतलब हमें ये पहले ये मानना है। ठीक है, D Z over D X के स्क्वायर को आप क्या लेंगे, के एफ एक्स, जो कि क्या है हमारा क्यू, बट हमें नेगेटिव साइन नहीं लेना है। ओके, देखो मैंने लिख दी, लिख, लिखा भी है, we omit negative signs of Q while writing this step. अब आप क्या करेंगे, यहां से सोल्व करके क्या निकाल लेंगे, जेड निकाल लेंगे। अब जैसे ही ये जेड निकालेंगे और ये D Y over D X की है, हमें इसको लेके आना D Y over D Z में, तो इसकी हेल्प से जब इसको D Y over D Z में लेके आएंगे तो हमारी इक्वेशन ये बनेगी, <clears throat> Y double dash plus P one Y dash plus Q one. यहाँ पे इसका मतलब है D Y over D Z, D two Y over D Z, ये भी क्या है D Y over D Z, where P one हमारा ऐसे निकलेगा, क्यू वन के लिए हम ये यूज करेंगे, आर वन के लिए यूज करेंगे, P one Q one R one की वैल्यू निकाल के यहाँ पे पुट कर देंगे, हमारा solution z में आएगा, फिर z को रिप्लेस कर देंगे बाई x, तो हमें x में solution मिल जाएगा। अब देखिए एक प्रॉब्लम से देख लेते हैं बेटा। <clears throat> देखिए आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमें दिया हुआ है डिफरेंशियल इक्वेशन, आपको इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आना, मतलब इसका coefficient क्या होना चाहिए वन, तो पूरी इक्वेशन को आप कोसेक से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो आपकी इक्वेशन आ जाएगी ये। ठीक है बेटा, अब इसका कंपेयर करेंगे आप स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ, वहाँ से आपको पी क्यू आर तीनों मिल जाएँगे। अब देखिए जो मेन चीज है जो आपको याद रखनी है कि हमको जेड किस तरीके का चूज करना है कि d z over d x का square equal to two cosec. देखिए जब भी आप d z over d x के होल स्क्वायर को चूज करेंगे तो आपको वो क्यों लेना है, क्या लेना है, क्यों, क्यों क्या है आपका टू इंटू कोस की क्यूब एक्स, साइन नहीं लेना है, अगर यहाँ पे नेगेटिव होगा तो वो साइन नहीं लेना है। ठीक है बेटा, इसको हमेशा पॉजिटिव रखना है, क्योंकि जब आप इसका स्क्वायर रूट लेंगे तो ये कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, अगर हम नेगेटिव लेंगे तो नेगेटिव नहीं लेना है। अब आप यहाँ से d z over d x निकालेंगे, इसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो आपको जेड मिल गया। This is our required z. ठीक है बेटा, जो हमने माना था ना यहाँ पे आ, कि z equal to f x, ठीक है, तो वो हमारा z equal to f x ये है, function of x which is trigonometric function. अब, अब आप क्या करेंगे, अब हम विद this z हमारी जो फर्स्ट इक्वेशन है, जो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन है, ये ट्रांसफॉर्म हो जाएगी इस डिफरेंशियल इक्वेशन में, जो कि आपको याद रखनी है। अब आप इसका पी वन निकालेंगे, जो जेड दिया है उसका आप सेकंड टाइम डेरिवेटिव निकालेंगे, प्लस पी की वैल्यू आपको पता है, d z over d x निकालेंगे, वो वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे। देखिए ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा तो ये हमारा क्या जाएगा जीरो, जो कि हमने इनिशियली बताया था कि पी वन आपका क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, वो जीरो आ गया है। अब आप क्या निकाल लेंगे, क्यू वन, क्यू वन कैसे निकालेंगे, क्यू आपको दिया हुआ है, यहाँ पे आप क्यू वही लेंगे जो दिया हुआ है, चाहे वो प्लस दिया हुआ हो चाहे नेगेटिव दिया हो, बस आपको यहाँ पे थोड़ा अवेयर रहना है कि d z over d x का whole square equal to Q without negative, without sign. यहाँ से आप देखिए अपना आर वन भी निकाल लेंगे, कोस स्क्वायर एक्स। अब ये सिंस अब क्योंकि हमें इसको जेड में कन्वर्ट कर रहे हैं, ये एक्स में आया है तो इसको हम जेड में कैसे कन्वर्ट करें, इसको लिख देंगे one minus sine square x, और आपकी साइन एक्स की वैल्यू ये रही यहाँ पे, उसकी उठा के यहाँ पे वैल्यू रख देंगे तो आपका आर वन क्या आ जाएगा one minus z square by two. उसके बाद फिर देखना बच्चों, वैल्यू पुट कर देंगे, हमारी ये डिफरेंशियल इक्वेशन आ जाएगी, बल्कि जो कि क्या है linear equation with constant coefficient. आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, आप इसका एक्सिलरी इक्वेशन बनाएँगे, इसमें मुझे बताने की कोई बात नहीं है, ये तो आप जानती हैं सब। सी एफ इसका निकाल लेंगे, पी आई इसका बहुत आराम से निकाल लेंगे आप, इसका पी आई ये आ जाएगा निकाल के, आप सब जानते हैं। Hence the required solution of four, four कौन सा, इसका रिक्वायर्ड सॉल्यूशन, तो required solution y equal to z में आएगा, तो C F plus P I Z, देखो सब जगह जेड है, बट हमारी जो ओरिजिनल इक्वेशन थी वो थी एक्स में, उसको सोल्व करने के लिए हमने एक्स को जेड में ट्रांसफॉर्म किया था, तो अब उसका सॉल्यूशन वापस लाने के लिए हमें जेड को फिर से वापस एक्स में भेजना पड़ेगा। ठीक है बेटा, तो जेड इक्वल टू क्या था, root, root square root two sine x, वो वैल्यूज हमने यहाँ पे रख दी हैं। ये आपका हो गया सॉल्यूशन। इसका लिंक, इस का पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। बेटा सबसे ज़रूरी होता है कि समझना।
ठीक है, इसके बाद इसी टॉपिक पे एक लेक्चर और आएगा वेरिएशन ऑफ पैरामीटर्स का, जो आपको बहुत जल्दी मिलने वाला है। तो इस तरीके से हमारे पास ये चार डिफरेंट वैरायटी ऑफ मेथड्स हो जाएँगे to solve a linear equation of second order with variable coefficients. बेटा फिर से बता दूँ मैं, मुझे लगता है कि आप शायद थोड़ा सा देखिए, बस आपको क्या ध्यान रखना है, ये जो d z over d x का स्क्वायर को आपको जो चूज करना है वो यही वही लेना है जो क्यू एक्स, ठीक है। देखिए <clears throat> मैं भी आपको बुक से बताता हूँ। देखिए जैसे एक्सरसाइज का, एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं ये इस तरीके से, जैसे देखिए आपको ये इक्वेशन दी है तो आपका जो यहाँ पे d z over d x का होल स्क्वायर आएगा वो आएगा टू साइन स्क्वायर एक्स। यहाँ पे क्या आएगा d z over d x three to the power x, ठीक है बेटा। तो माइनस साइन नहीं लेना, माइनस साइन जहाँ भी आएगा उसको आप छोड़ देंगे। देखिए जैसे यहाँ पे है, इसका जो हमारा d z over d x square आएगा वो आएगा साइन स्क्वायर एक्स ओनली, आपको नेगेटिव साइन नहीं लेना है, ठीक है। D z over d x के स्क्वायर को आपको क्यों लेना है विदाउट साइन, क्या बोल रहा हूँ मैं, d z over d x के होल स्क्वायर को आपको इक्वल टू लेना क्यों, क्यों क्या होगा, गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन में आपको दिया होगा, बस नेगेटिव साइन नहीं लेना है। पर, पर जब आप क्यू वन की वैल्यू निकालेंगे तो आप यहाँ पे वही क्यों लेंगे, लेंगे जो दिया हुआ है, ठीक है बेटा। ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम सोल्व कीजिए। Thank you, bye.